हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। आशा करता हूँ सभी लोग अपने जीवन का आनंद ले रहे होंगे, धीरे-धीरे फाइनेंशियल फ्रीडम की ओर बढ़ रहे होंगे। अभी हम जिस शेयर की एनालिसिस करेंगे वह है Coal India Limited. And Coal India Limited काफ़ी लगभग लगभग 200 का लेवल टच करके ही नीचे की ओर आया जा रहा है लगभग तीन महीने से, पिछले तीन महीने से इस मंथ में जिसने 140 का लो लगा के थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश की है। ये अभी जो वीक ख़त्म हुआ है इस वीक, तो मंथली टाइम फ्रेम पे अभी भी हमको ये थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है, लेकिन चूँकि एक ट्रेंड लाइन से इसने एक सपोर्ट लिया है और ट्रेंड लाइन आपको पता है एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस की तरह ही एक्ट करता है, तो ये ट्रेंड लाइन भी एक सपोर्ट ही है, लेकिन आ, एक एंगल में है, ठीक है, बस इतना ही डिफरेंस है ट्रेंड लाइन एंड सपोर्ट में, जो हमारा हॉरिजॉन्टल सपोर्ट होता है उसमें। तो ये भी यहाँ पे one time, two time, three time या फोर टाइम आके इसको हिट किया है, राइट। तो मंथली टाइम फ्रेम पे हम लोग देखेंगे जब भी ये नीचे की ओर आता है, ठीक है, एक दो तीन चार मंथ यहाँ पे सपोर्ट लिया क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट थोड़ा नीचे था, फिर यहाँ पे एक दो तीन चार मंथ, फिर यहाँ पे एक दो मंथ, फिर यहाँ पे तीन मंथ पे ग्रीन कैंडल बनाया। तो अगर यहाँ से जैसे ये मंथ कंप्लीट हो रहा है, ठीक है, अगर इस मंथ में अभी की जो क्लोजिंग है 145 के आसपास चल रही है, ठीक है, एज्यूम ये अगर ये 145 के आसपास चल रही है, अगर ये वन ये जो इसका ओपनिंग प्राइस है इसके ऊपर क्लोज कर देता है तो ये जो कैंडल है बुलिश कैंडल बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि इन्वर्टेड हैमर कैंडल बन जाएगा यहाँ पे। तो अगर ऐसा हैमर यहाँ पे बनाता है आगे आने वाले नेक्स्ट वीक में, मतलब सिक्स डेज इसमें बचा है अभी ट्रेडिंग फाइव डेज, तो अगर ऐसा होता है और फिर से आने वाले समय में इसका ये वन सिक्सटी वन का लेवल क्रॉस करता है तो ये फिर से ऊपर की ओर निकल सकता है, क्योंकि एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट के पास में है। अभी हम लोग क्या करेंगे, छोटे टाइम फ्रेम पे जाके देखेंगे कि वीकली टाइम फ्रेम पे एंड डेली टाइम फ्रेम पे आ, कैसे किस प्रकार से अगर प्राइस सेक्शन न्यू टर्न होता है तो कहाँ से हम लोग एंट्री ले सकते हैं या फिर नीचे जाता तो और कितना नीचे जाएगा। फिलहाल अगर चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम करते हैं यहाँ पे ऐसे ही शेयर्स के एनालिसिस, आने वाले आईपीओस की एनालिसिस। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो ज़रूर लाइक करें। अभी हम लोग क्या करेंगे, वीकली टाइम फ्रेम पे आ गया मैं, और इस वीक की अभी जो क्लोजिंग हुई है यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है, जैसे कि मैंने बोला आपको one two three four time इसने सपोर्ट लिया है, ठीक है। अब जब इसने सपोर्ट लिया है तो यहाँ पे मैं क्या चाहूँगा कि ये थोड़ा ऊपर जाए, यहाँ पे नो डाउट यहाँ पे थोड़ा सा इसके पास इसको मिलेगा 150 के आसपास थोड़ा सा इसको रेजिस्टेंस मिलेगा। तो नेक्स्ट वीक अगर ये ऊपर की ओर निकलता है, एक और कैंडल यहीं पे बना देता है, ठीक है, नेक्स्ट वीक का कैंडल की क्लोजिंग अगर यहाँ पे दे देता है 153 के आसपास या फिर 157 के आसपास, तो ये बहुत ही अच्छी बात होगी हमारे लिए। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे क्लोजिंग दे देता है तो जैसा मैंने अभी मंथली टाइम फ्रेम पे आपको दिखाया, मंथली टाइम फ्रेम पे जो कैंडल है वो एक इन्वर्टेड हैमर टाइप कैंडल बन जाएगा और ये होता है बुलिश कैंडल। तो अगर इसका फिर से यहाँ से नीचे की ओर से अगर ऐसे हाई ब्रेक करके ऊपर निकले तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पर पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मंथली टाइम फ्रेम पे कंफर्मेशन मिलने के बाद, मतलब मंथली टाइम फ्रेम पे जो भी बुलिशनेस थी वो चली गई, तो एंट्री ले सकते हैं, अच्छा होगा। और यहाँ पे ये जो कैंडल अभी क्लोज हुआ है, ठीक है, ये देखेंगे तो इनडिसिसिव कैंडल है, बीच में जाके कहीं क्लोजिंग दिया है, फिर भी ग्रीन है, लेकिन अगर ये इसका हाई 150 क्रॉस करता है तो हम लोग क्या करेंगे, डेली टाइम फ्रेम पे चले जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे, वाह क्या गिरावट है। मैंने भी इसमें पोजीशन बनाई थी, लगभग लगभग 140 के आसपास मैंने इस, इसमें अपनी पोजीशन बनाई थी और मैंने इसको टू हंड्रेड फोर पे नहीं लेकिन वन हंड्रेड एटी फोर या एटी सिक्स पे यहाँ पे जब ये नेक क्रॉस करके नीचे आ रहा था तो इसमें एग्जिट कर दिया था मैंने अपना पोजीशन, ठीक है। तो उसके बाद से ये बहुत नीचे आ गया और एक दो बार मैंने कोशिश किया इसमें, ये यहाँ पे डब्लू टाइप पैटर्न यहाँ पे फॉर्म करने ही वाला था, लेकिन ऐसे क्रॉस नहीं कर पाया और फिर से नीचे चला गया। और अभी तक इसने कभी भी यहाँ पे W type pattern daily time frame पे बनाया नहीं है, लेकिन अभी जो चांसेस दिख रहे हैं, हो सकता है नेक्स्ट वीक में, आने वाले वीक में यहाँ पे एक डब्लू टाइप पैटर्न की फॉर्मेशन हम लोग को बेस पे मिल जाए। क्यों क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ, तो ये यहाँ से नीचे आया और अपनी ट्रेंड लाइन पे इसने सपोर्ट लिया और ऊपर गया है, ठीक है। अगर ये नीचे आता है और नीचे आके 144, 143 यहाँ से कहीं से भी ऊपर क्यों निकलता है, और ये जो इसका नेक लाइन है, ठीक है, ये इस तरीके का ट्रेंड लाइन भी बना सकते हैं हम लोग, यहाँ पे कुछ पोजीशन ऐड कर सकते हैं और कुछ पोजीशन यहाँ पे ये जो 140, 150 का लेवल जब क्रॉस हो तब ऐड करना चाहिए हम लोगों को। क्या है कि ये शेयर बहुत नीचे से ऊपर आ रहा है तो इसमें एक रिवर्सल तो मिलेगा ही इसको, नो डाउट, लेकिन किस लेवल पे मिलेगा ये आ, मुश्किल था। लेकिन ये अभी जैसे कि सपोर्ट पे दिख रहा है हम लोग को, आके सपोर्ट लिया है ट्रेंड लाइन पे, तो यहाँ से एक रिवर्सल मिलना इसमें लग रहा है मिल सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, आपको थोड़ा जो भी पोजीशन है बहुत ही आ, सोच समझ के बनाना पड़ेगा। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आ रही है, ठीक है, तो अगर ये नीचे और यहाँ से नीचे आके इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो मैं बोलूँगा जब इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे तब आप इस बार पोजीशन मत बनाइएगा। यहाँ पे जब ये 150, 148 की भी, जब 150 का लेवल क्रॉस कर जाए, ठीक है, उसके बाद आपको पोजीशन बनाना है। भले ही हमारा थोड़ा stop loss बड़ा हो जाएगा, एक्सेप्ट कर लेंगे, कम क्वांटिटी में पोजीशन बनाएंगे चलेगा, लेकिन एक हम लोग को यहाँ पे डब्लू टाइप पैटर्न का कंफर्मेशन जब नेक लाइन क्रॉस हो जाएगा तब बनाएंगे, ताकि कि यहाँ पे जो ये फेक किया है डब्लू टाइप पैटर्न, हम लोग इसमें इस तरह के पैटर्न में फंसे नहीं और हमारे पैसे इसमें फंसे नहीं, ठीक है। आज नहीं के लिए ऊपर जाएगा नो डाउट, लेकिन अगर हमारे पैसे एक साल के लिए फंस जाते हैं तो उस उन पैसों पे हम लोग हाँ, उन पैसों पे हम लोग प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। तो आपको खास यहाँ पे ये बात ध्यान देना है कि ये जब डब्लू टाइप पैटर्न है, ठीक है, इसका जब नेक लाइन यहाँ पे क्रॉस होगा तो हम लोग यहाँ पे पोजीशन बनाएंगे वो, और यहाँ पे भी जब पोजीशन बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट में नहीं बनाएंगे, यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट क्वान्टिटी में पोजीशन बनाएंगे। बाकी का पोजीशन जब ये इस तरीके से ऊपर की ओर निकलेगा और फिर से ये जब ट्रेंड लाइन टच करके ऊपर निकलेगा तो यहाँ पे ऐड करेंगे। तो इस तरीके से हम धीरे-धीरे ऐड कर सकते हैं, अपना stop loss ट्रेल कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए
Coal india में जैसे कि ये जो गिरावट मुझे बहुत बड़ी दिख रही है और नीचे अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर देता है, ठीक है, तो फिर और नीचे जा सकता है। लेकिन अगर ये 150 के ऊपर निकलता है तो हम लोग क्वांटिटी ऐड करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत नीचे आ चुका है। ये हो गया ऊपर जाने की बात। अगर इसमें क्या हो, अगर ये इसमें अभी जैसे नीचे आ रहा है, ठीक है, तो ये तो लोअर लो और हायर हाई का फॉर्मेशन, लोअर लो और लोअर हाई का फॉर्मेशन चालू हो जाएगा, तो हो सकता है फिर से इस ट्रेंड लाइन को टच करके नीचे आ जाए। पहले इसे ब्रेक करेगा, ब्रेक करने के बाद यहाँ पे एक सपोर्ट दिख रहा है, ठीक है, तो इस सपोर्ट के आसपास से सपोर्ट लेके फिर से इसको जाके रीटेस्ट करके नीचे की ओर आ सकता है, ठीक है, और ये आ सकता है लगभग लगभग 125, 123 के आसपास, अगर फ्यूचर में ये फिर से नीचे आता है तो, ठीक है। लेकिन ये ये यहीं से ऊपर क्यों निकल जाता है तो वेल एंड गुड है, फिर हम लोग इसमें ऊपर की लेवल देख सकते हैं। तो अगर आप लॉन्ग टर्म से इसमें शेयर में इन्वेस्ट करके रखे हों तो आपको अपना एक stop loss तो लगा के रखना चाहिए, भले ही पाँच साल के लिए लगा के रखे हों तो भी एक stop loss लगा के रखना चाहिए आपको। और शॉर्ट टर्म के लिए, यहाँ से लॉन्ग टर्म के लिए और स्विंग ट्रेडिंग के लिए दोनों के लिए अच्छा दिख रहा है, लेकिन बस 150 के ऊपर हम लोग को क्लोज दे दे। मंथली टाइम फ्रेम का जो भी कैंडल है एक बुलिश कैंडल में चेंज हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।